आज बना रहे हैं बहुत ही टेस्टी पराठा, बहुत ही टेस्टी बनता है ये। और जाड़ों में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है क्योंकि ठंड में इस तरीके के स्टफ़ पराठे बहुत ही अच्छे लगते हैं। ये है mughlai paratha और आप इसको दो तीन तरीके से बना सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं somya, Somya's kitchen में आपका स्वागत है। मुगलाई पराठा बनाने के लिए सबसे पहले आटा को मार करके रखेंगे जिससे कि पराठा हम बेल सकें। और इसको आप रैप बना करके भी रख सकते हैं, मतलब रोटियां बना बना करके रख सकते हैं। आप इससे रोल बना सकते हैं, फ्रैंकी बना सकते हैं मतलब, और किसी भी तरीके के स्टफ़ पराठे बना सकते हैं। तो मैंने डेढ़ कप आटा लिया है और डेढ़ कप मैदा ली है। आप चाहे तो पूरी मैदा ले सकते हैं, आप चाहे तो पूरा आटा ले सकते हैं। अब इसमें वन टीस्पून बेकिंग पाउडर डाला है और नमक टेस्ट के अनुसार डाला है, one and the half teaspoon के करीब। अब इसमें थ्री टेबल स्पून ऑयल डाला है। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये तीन कप है, डेढ़ कप आटा और डेढ़ कप मैदा, तो तीन कप है ना, तो वन टेबल स्पून के हिसाब से थ्री टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मोमन नहीं लगाना है बहुत ज़्यादा, लेकिन हाँ थोड़ा सा अच्छा लगना चाहिए पराठा, खिंचा खिंचा सा नहीं होना चाहिए, बहुत ही टेस्टी बनता है। और ये है गुनगुना पानी, गुनगुना जितना हम उंगली डाल करके देख सकें आराम से, उससे आटे को मारना है। और जिस तरीके से पराठे को बेलते हैं, पराठे का आटा मारते हैं ना, सेम उसी तरीके से आटे को मार करके रखना है, बहुत ज़्यादा कड़क नहीं मारना है। और मसल मसल करके इस तरीके से आटे को मार करके रखेंगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी रेसिपी है ये, आप एक बार ज़रूर बना करके देखें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। आप देख सकते हैं मैं आटे को ज़्यादातर इसी तरीके से मार करके रखती हूँ, जिससे कि आटा अच्छी तरीके से फूल जाता है। हल्के वाला आटा मार करके तुरंत की तुरंत पराठे सेकते हैं तो वो उतना सॉफ्ट नहीं बन पाता है पराठा, तो इसलिए आटा मार करके ढक करके रख दिया। ये मैंने सब्जियाँ ली हैं, जो भी सब्जी आपको पसंद हो उस तरीके से आप सब्जी ले सकते हैं। मैंने शिमला मिर्च लिया तीनों कलर की, गोभी लिया है दोनों तरह का, फूल गोभी, पत्ता गोभी, प्याज, गाजर, उबला हुआ आलू, पनीर, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन, हरा धनिया। तो जो भी सब्जी आपको पसंद हो आप इसमें डाल सकते हैं, ऐसा नहीं है सेम यही सब्जियां डालनी है। तो इस तरीके से मैंने चॉप कर लिया है चॉपर में, फटाफट चॉप हो जाती है। हाथ से कटने में, हाथ से सब्जियों को काटने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, तो मुझे ये बहुत आसान लगता है इस तरीके से चॉपर में सब्जियों को काटना। अगर आपके पास एक ही कलर की शिमला मिर्च हो ना, तो आप एक ही कलर की डाल सकते हैं, ऐसा नहीं कि तीनों कलर की डालनी है, लेकिन कलर बहुत अच्छा आता है, देखने में बहुत अच्छा लगता है और थोड़ा फ्लेवर भी चेंज होता है। अब पत्ता गोभी को मैं इसी में कट करके डाल दे रही हूँ। सभी सब्जियों को अच्छी तरीके से चॉप कर लेंगे। चॉप करने के बाद एक बाउल में इकट्ठी करती जा रही हूँ सभी सब्जियों को।
ये देख सकते हैं आप। तो अब गाजर को चॉप कर लेंगे और सारी सब्जियाँ बहुत अच्छे से चॉप हो गई हैं, देख सकते हैं। इसी तरीके से प्याज को भी चॉप कर लेंगे, अदरक हरी मिर्च को भी इसी तरीके से मैं चॉपर में ही चॉप कर लेती हूँ। अदरक हरी मिर्च और लहसुन भी चॉप हो गया है, एक कटोरी में अलग करके रखेंगे। अब प्याज को चॉप कर लेंगे। बिल्कुल महीन महीन चाहिए होती है सब्जी, इसलिए चॉपर में करते हैं। आप अगर थोड़े बड़े साइज़ की करेंगे ना तो पराठे अच्छे से बिल नहीं पाएंगे, सिक नहीं पाएंगे, अंदर से सब्जी कुक नहीं होगी। और धनिया को भी इस तरीके से महीन महीन कट कर लिया। ये मैंने मीडियम साइज़ का एक उबला हुआ आलू लिया है, इसको भी इस तरीके से ग्रेट कर लेंगे। अगर आलू तुरंत की तुरंत उबाला हुआ है तो आप हाथ से भी मैश कर सकते हैं। और ये सौ सौ ग्राम मैंने पनीर लिया है, पनीर को इस तरीके से ग्रेट कर लेंगे। मैंने दोनों चीज़ें एक ही बाउल में ग्रेट कर ली थी। अब गैस पर एक फ्राई पैन रखेंगे, उसमें वन टेबल स्पून के करीब ऑयल डालेंगे। ऑयल जब हल्का सा गर्म हो जाएगा इसमें डाल देंगे प्याज। प्याज की क्वांटिटी या लहसुन की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर नहीं खाते हैं तो ना डालें। प्याज को हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने देंगे। फिर पैन में डाल देंगे अदरक हरी मिर्च और लहसुन। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में मैंने अदरक हरी मिर्च लहसुन डाला है, क्योंकि इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। हल्का सा भून लेंगे, बहुत गुलाबी नहीं करना है प्याज को। और उसी में फिर सब्जियों को मिला देंगे। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे सभी सब्जियों को और साथ में नमक डाल देंगे तो जो भी सब्जी में पानी होगा वो अलग हो जाएगा और साथ ही साथ सूखता जाएगा, जिससे कि फिलिंग बहुत अच्छा बन कर के तैयार होती है। ये देख सकते हैं कितना सारा पानी नमक डालते ही अलग हो गया है सब्जियों से। अब इसको भून लेंगे। पानी जब तक नहीं सूखता है तब तक भूनना है। आप इसमें चाहे तो हरी मटर भी डाल सकते हैं क्रश करके। मैंने हरी मटर नहीं डाली है, बहुत ही टेस्टी लगती है हरी मटर डाल करके भी। और मीडियम टू हाई फ्लेम पर फिलिंग को पका लेंगे इस तरीके से। ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से फिलिंग बन रही है। और आप किस तरीके की वीडियोस देखना चाहते हैं मेरे चैनल पर प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें। और मेरी जो पुरानी वीडियोस हैं, जो दो तीन साल पहले भी डाली थी मैंने वीडियोस, उनको भी देखें, जिससे कि बहुत ही अच्छी रेसिपी है। आप देखेंगे तो बनाने का ज़रूर मन करेगा, तो प्लीज़ बनाएं। जब पानी हल्के से सूख जाएगा ना तब इसमें आलू और पनीर डाल देंगे, इस तरीके से मिक्स कर देंगे। हल्का सा इस तरीके से फैलाते हुए मिक्स करेंगे, जिससे कि आलू और पनीर का जो एक गोला सा बन जाए वो चीज़ नहीं बननी चाहिए। अब सभी चीज़ों को मिक्स कर दिया है। अब इसमें मसाले डालेंगे। हल्दी powder half teaspoon, one teaspoon red chilli powder, धनिया पाउडर, अमचूर पाउडर, गरम मसाला। आप मसाले अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ में डाला है वन टीस्पून भुना हुआ जीरा।
जीरा डालने के बाद सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। मसाले अच्छी तरीके से मिक्स हो जाने चाहिए और जो पानी है वो अच्छी तरीके से सूख जाना चाहिए। जब पैन पर जो फिलिंग है वो लगने लगे हल्की हल्की तो समझ जाना चाहिए पानी अच्छी तरीके से सूख गया है। अब इसमें वन कप के करीब हरा धनिया डाल देंगे, महीन कटा हुआ। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। धनिया डालने के बाद बहुत ज़्यादा देर पकाना नहीं है, बस मिक्स करना है। फिलिंग बन करके तैयार हो गई है। फिलिंग को एक बॉल में कर लेंगे और हल्का सा ठंडा हो जाने देंगे। फिलिंग जब तक ठंडी हो रही है तब तक जो आटा मार के रखा है उसको हल्का सा मल लेंगे, थोड़ा सा ऑयल लगा करके इस तरीके से। दोबारा से इस तरीके से मलने से ना आटा बहुत सॉफ्ट हो जाता है और बहुत ही अच्छी रोटियाँ बनती हैं। तो इस तरीके से आपको मैं दो तरीके से पराठा बनाना से बताऊंगी, आपको जो भी आसान लगे बनाना उस तरीके से आप पराठे को बना सकते हैं। एक लोई लेंगे, लोई को मीडियम साइज़ का मैंने तोड़ा है, जैसे पराठे बनाते हैं ना उतनी बड़ी लोई ली है मैंने। और इस तरीके से बेल लेंगे, जैसे कि पराठे बेलते हैं उतना ही पतला, बिल्कुल पतला ही बेल रही हूँ। और ये मैं कच्ची पक्की रोटी बना करके रख रही हूँ, जो फ्रैंकी के लिए बना करके रखते हैं। इससे आप बहुत सारी रेसिपीज़ बना सकते हैं। और ये आप बना करके कपड़े में लपेट करके, मतलब डिब्बे के अंदर रख करके या टाइट डिब्बे के अंदर रख करके फ्रिज में पाँच से छः दिन के लिए रख सकते हैं और फ्रीज़र में आप बीस से पच्चीस दिन के लिए रख सकते हैं आराम से इस तरीके से रोटी बना करके। और जब एक तरफ से हल्की सी तच जाएगी ना, साथ ही पलट देंगे। बहुत ज़्यादा सेकना नहीं है हमको, कच्ची पक्की सी रोटी सेकनी है। जैसे ही रोटी दोनों तरफ से सिक जाएगी, हल्की सी ट्रांसपेरेंट सी हो जानी चाहिए, साथ ही दूसरी रोटी डाल देंगे। मैं साथ के साथ ही आप देख सकते हैं फटाफट एक बेलती जा रही हूँ, एक डालती जा रही हूँ इस तरीके से। ये सभी रोटियाँ मैंने सेक ली हैं। अभी इसको भी मैं भर कर के दिखाऊंगी कि किस तरीके से पराठा बना सकते हैं इसका, और मैं जो आटा है उसमें किस तरीके से पराठा बनाएंगे वो भी बताऊंगी अभी मैं आपको। तो ये मैंने रोटियां सेक करके रख दी हैं। ये मैंने पराठा बेल लिया है, जो रोटी होती है वो बेल ली है पूरी। और बेलने के बाद आप फिलिंग को भरेंगे इस तरीके से, थोड़े रेक्टेंगल शेप में भरेंगे और रोटी को इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। और फोल्ड करने के बाद दोनों साइड से भी फोल्ड कर देंगे और हल्का सा चिपका देंगे, क्योंकि कच्ची रोटी है तो फटाफट चिपक जाएगी। इसके लिए आपको स्लरी बनाने की ज़रूरत नहीं है मैदा की। और ये भरने के बाद हल्का सा इसको बेलन से बेल देंगे, जिससे कि जो जॉइंट है वो खुले ना। ये देख सकते हैं आप, इस तरीके से बेल दिया है। गैस पर एक मैंने फ्राई पैन रखा है। अब इसमें पराठे को रख देंगे। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे पहले उसमें, और ऑयल में, घी में, मक्खन में, जिसमें आप चाहें सेकना सेक सकते हैं। ये देख सकते हैं फ्राई पैन में रख दिया, बिल्कुल थोड़ा सा वन टेबल स्पून के करीब ऑयल डाला है। और जो फ्रैंकी बनाई है, जो मतलब कच्ची पक्की रोटी सेक करके रखी है, उसके लिए मैंने वन फोर्थ कप मैदा का घोल बनाया, केवल पानी डाल करके घोल बना लिया, नमक वगैरह कुछ नहीं डाला है। अच्छी तरीके से पतला सा घोल बना लेंगे, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। और जिस तरफ से ज़्यादा सिकी हुई रोटी होगी उसको इस तरीके से रख लेंगे और फिर फिलिंग को भरेंगे स्क्वायर शेप में, रेक्टेंगल शेप में मतलब। अब रोटी को इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद जो स्लरी बनाई है उसको लगाएंगे और दूसरा पीस फोल्ड करके इस तरीके से चिपका देंगे। और फिर नीचे की साइड से भी इस तरीके से मैदा का घोल लगा करके और इसको फोल्ड कर देंगे। अच्छी तरीके से चिपक जाती है रोटी और दोनों तरफ से इस तरीके से मैं चिपका रही हूँ, ये देख सकते हैं आप। आपको जो भी आसान लगे, चाहे कच्ची रोटी में फिलिंग भर करके या कच्ची पक्की रोटी बना करके इस तरीके से फिल करके, आपको जो आसान लगे आप उस तरीके से मुगलाई पराठा बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसको चटनी के साथ, हरी चटनी के साथ, सॉस के साथ या दही के साथ या रायते के साथ, जिसके साथ चाहें सर्व कर सकते हैं। ये देखिए पराठा एक तरफ से कितनी अच्छी तरीके से सिक गया है। पराठे को पलट दिया, साथ ही मैं दूसरा पराठा भी रख दे रही हूँ जो मैंने कच्ची पक्की रोटी से बनाया है। और पराठा दूसरी तरफ से भी आप देख सकते हैं, वो वाला पराठा सिक गया है पहले वाला। तो ये साइड्स हैं उनको भी इस तरीके से लगा करके सेक लेंगे। और देख सकते हैं चारों तरफ से पराठा अच्छी तरीके से सिकना चाहिए, जिससे कि कच्चा कच्चा ना लगे। और फिलिंग भी पकी हुई है और पराठा भी बहुत अच्छी तरीके से सिका हुआ है। बहुत ही टेस्टी बने थे पराठे, आप एक बार ज़रूर बना करके देखें। ये देखिए पराठे को इस तरीके से सेक करके निकाल लेंगे। अब मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। देखिए अंदर कितनी अच्छी तरीके से फिलिंग भरी हुई है, बहुत ही यमी पराठा बन करके तैयार हुआ है। देख सकते हैं आप कितनी अच्छी तरीके से फिलिंग बनी भरी हुई है। और आप कम भी करना चाहें फिलिंग को तो कम भी कर सकते हैं। ये देखिए बहुत ही यमी पराठा बन करके तैयार हुआ है, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया था। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में। Stay happy and keep cooking. Thank you. और ऐसी ही नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए Somya's kitchen. बाय बाय, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के।